राधे राधे, कैसे हो आप सभी? हो बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। एंड आज मैं बनाने जा रही हूँ दही बड़े और गर्मियों में दही ठंडी ठंडी, वाह क्या मज़ा आ जाता है ना। तो एक यूनिक तरीके का दही बड़ा आज मैं बनाने जा रही हूँ, उसी के रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। और ऐसे दही बड़े ना यकीनन आप सबने कभी ट्राई नहीं किए होंगे। तो सबसे पहले मैंने उड़द की दाल विदाउट छिलके वाली, जिसको धोई दाल भी बोलते हैं, फाइव सिक्स आवर के लिए सोक करने को रखा था, उसको ग्राइंडर में मैंने अच्छे से पीस लिया। कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने कट करके रख लिए थे, इधर ऑयल गर्म करने को रख दिया था। और जो दाल थी उसको इतना फेंटिए कि एक बाउल लीजिए, उसमें पानी और थोड़ा सा आप देखिए वो जो डो आप डालते हैं ना, अगर वो ऊपर आ जाता है तो आपके दही बड़े वाले दाल जो हैं बिल्कुल परफेक्ट फिटे होंगे। अगर वो बैठ जाएगा तो इसका मतलब है कि वो दाल अच्छे से आपने फेंटा नहीं है। ये इसकी पहली ट्रिक है अच्छे दही बड़े बनने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक सीट ली है, इसको आप कॉटन के कपड़े पे भी बना सकते हैं। उस पर मैंने ना पानी से बहुत ज़्यादा पानी लगाया था और इसमें आप पानी ही अच्छे से लगाइए तभी ये बहुत अच्छे एकदम परफेक्ट बनते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट मैंने रखे और इसको वापस से मैंने इस तरीके से आप देख ही रहे हैं पानी लगाया है। उसके बाद डो मैंने रखा है, आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए आप साइज़ के अकॉर्डिंग अपना तैयार करिए। एंड थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रखिए जो खाने में ना बहुत अच्छा आएगा। जब स्टफिंग अच्छी होती है ना किसी भी चीज़ की तो बहुत उसका जायका और बढ़ जाता है। एंड इस तरीके से मैंने गुजिए का एक शेप दे दिया है इसको। एंड उसके बाद देखिए ये बहुत अच्छे से परफेक्ट शेप है और इसको ऑयल जो है बिल्कुल हीट भी नहीं होना चाहिए, मतलब मीडियम होना चाहिए। और इस तरीके से ना मैंने ऑयल में इसको डाल दिया है एंड ये बहुत ईज़िली हो जाता है। बस थोड़ा सा आपको केयरफुल होना पड़ेगा क्योंकि पानी होगा ना तो फिर पानी का जो छींटा आता है तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। और मैं अकेले ही सूट करती हूँ, कोई मेरे पास स्टैंड वगैरह नहीं है तो मुझे सूट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम भी होती है। सो एंड यहाँ पे मैंने बना लिए मीठी चटनी। यहाँ दही को मैंने फेंट लिया है अच्छे से, लम्स नहीं रहे दही में, तभी दही बड़े अच्छे लगते हैं प्लेट में। एंड थोड़ी सी शक्कर ली है मैंने क्योंकि दही बड़े जो होते हैं दही थोड़े से खट्टे मीठे होते हैं। एंड इसके बाद मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है एंड उसके बाद काला नमक है। काले नमक में मैंने जीरा भून के एंड काले मिर्च को भी ऐड किया था तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता। इन सबको मैंने फेंट के रख लिया है। अब आपके दही बड़े लॉन्ग टाइम चलें, इसके लिए एक ट्रिक है कि आप दही बड़े जो है ना उसको फ्राई करके साइड रख लो और दो तीन दिन तक आप बहुत अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हो। और जब मन किया गर्म पानी में आप दही बड़े दो तीन मिनट के लिए डालो एंड निकाल लो। दही से मैंने अच्छे से प्लेटिंग कर दी है, मीठी चटनी लगा दी है एंड इसके ऊपर से मैंने काला नमक को स्प्रिंकल कर दिया है। बस ये दही बड़े मेरे बिल्कुल तैयार हैं और ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। तो एंजॉय कीजिए एंड कैसा लगा मेरा ये दही बड़े की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो सिंपल सा है, आप दही बड़े को फ्राई करके फ्रिज में रख लो, दो तीन दिन आराम से यूज़ कर सकते हो। जब आपका मन किया गर्म पानी में दो तीन मिनट के लिए सोक कीजिए, यूज़।